बुलेटिन में। भरतपुर में लुपिन फाउंडेशन की ओर से जिले की आठ सीएससी और पीएससी प्रभारियों को चिकित्सा केंद्रों के लिए नियोनेटल मशीनों का वितरण किया गया। समारोह के मुख्य अतिथि चिकित्सा और स्वास्थ्य राज्य मंत्री डॉक्टर सुभाष गर्ग रहे। इस दौरान चिकित्सा कर्मियों का भी सम्मान किया गया। आपको बता दें कि नियोनेटल रेस्पिरेटर मशीन ऐसे बच्चों को जीवनदान प्रदान करने में सहायक होती है जिन्हें जन्म के समय श्वसन की समस्या होती है। कार्यक्रम के विशिष्ट अतिथि एडीएम बीना महावर रहीं। वहीं कार्यक्रम की अध्यक्षता लुपिन के अधिशासी निदेशक सीताराम गुप्ता ने की।
नियोनेटल जो रेस्पिरेटरी सिस्टम की जो मशीन है वो विभिन्न पीएससी सीएससी को वितरित करने का एक कार्यक्रम रखा गया। दूसरा कार्यक्रम जो चिकित्सा कर्मी है, नर्सिंग कर्मी है, जो अच्छा काम कर रहे हैं सीएससी पर, पीएससी में, आरबीएम हॉस्पिटल में इस कोरोना वैश्विक महामारी के दौरान, उनको भी उनके कार्यों के लिए सम्मानित किया गया। तो सर्वप्रथम तो मैं ल्यूपिन को और उसकी टीम को, उनके सीईओ जो सीताराम गुप्ता जी हैं, उनको बधाई दूंगा कि एक कार्यक्रम का आयोजन करके आपने जो सामाजिक सरोकार रखते हुए बराबर आप रखते चले आ रहे हैं और आगे भी रखते रहेंगे।
अलवर के तिजारा में कोरोना काल में बंद हुई बस सेवा सोमवार से फिर से शुरू की गई। तिजारा आगार के मुख्य प्रबंधक रामअवतार बुनकर और यातायात प्रबंधक गजानन जांगीर ने बताया कि कोरोना काल में सरकार के आदेशों पर उदयपुर के लिए बस सेवा बंद पड़ी हुई थी। जनता की मांग पर फिर से उदयपुर की बस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। इस रात्रिकालीन बस सेवा का यात्रियों को बहुत लाभ मिलेगा। इस अवसर पर दीपचंद प्रबंधक संचालक और संजय यादव सहित कई लोग मौजूद रहे।
पूर्व में जो ये तिजारा से उदयपुर गाड़ी संचालित थी वो कोरोना के चक्कर में बंद कर दी गई थी और वर्तमान में जो है कोरोना में काफ़ी कुछ राहत है, इसलिए हमने जनता की मांग पर तिजारा से उदयपुर की वाहन का संचालन किया है।
राजधानी Jaipur के मानसरोवर में अग्रवाल फॉर्म स्थित महारे घर पधारो श्याम संस्था की ओर से पुरुषोत्तम मास में बाबा श्याम की भजन कीर्तन का आयोजन किया गया। भजन संध्या में बाबा श्याम के अलौकिक ज्योत और छप्पन भोग की झांकी भी सजाई गई। इस दौरान भजनों के माध्यम से बाबा श्याम का गुणगान भी किया गया। भक्तों ने बाबा श्याम से कोरोना महामारी खत्म होने की प्रार्थना भी की। महाआरती के बाद महोत्सव का समापन किया गया। केंद्र सरकार के कृषि सुधार कानून को लेकर किसानों के साथ कांग्रेस विरोध कर रही है। वहीं भाजपा इसको किसान हित में बताकर समर्थन के लिए अपील भी कर रही है। इसी क्रम में कोटा में भाजपा महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष मधु शर्मा ने मीडिया को जानकारी देते हुए कहा कि ये कानून किसानों को सीधा फायदा पहुंचाएंगे। किसान अपनी फसल को कहीं भी किसी को भी बेचने के लिए स्वतंत्र हैं। यहां तक कि कंपनियां सीधे खेतों में जाकर फसल को खरीद सकती हैं। इस दौरान मधु शर्मा ने कांग्रेस पर किसानों को गुमराह करने का आरोप लगाया।
बूंदी में किसान संघर्ष समिति की ओर से समर्थन मूल्य पर कृषि जिंसों की खरीद सुनिश्चित करने और नए कृषि बिलों में संशोधन कर कृषि जिंसों की दर निश्चित करने की मांग को लेकर जिला कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन किया गया, जिसके बाद प्रधानमंत्री के नाम जिला कलेक्टर को ज्ञापन भी सौंपा गया। किसान संघर्ष समिति के जिला संयोजक ने बताया कि वर्तमान में किसान आर्थिक संकट से गुजर रहे हैं, जबकि एमएसपी घोषित होने के बाद भी मंडी में किसानों से कम रेट पर कृषि जिंसों को खरीदा जा रहा है। पाली के देसूरी उपखंड के सुमेर गांव में एक युवक की तालाब में डूबने से मौत हो गई। पुलिस के मुताबिक युवक तालाब किनारे बकरियों के बकरियों को पानी पिला रहा था। इस दौरान उसका पैर फिसल गया और वो तालाब में जा गिरा। घटना रविवार की बताई जा रही है, लेकिन युवक का शव सोमवार को तालाब से निकाला जा सका। पुलिस ने युवक के शव का पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों को सुपुर्द कर दिया है। प्रदेश के सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट Jaipur एयरपोर्ट पर विमान।